Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, आज मैं हाइड्रोथेरेपी यानी जल चिकित्सा के बारे में बता रही हूँ। दोस्तों, इससे पहले मैं सजेस्ट करूँगी कि आप पुनर्वास यानी रिहेबिलिटेशन प्रोसेस के बारे में वीडियो देख लीजिए, जिससे उसमें मैं सभी थेरेपीज के बारे में डिटेल में और उसके प्रकार के बारे में बताई हूँ और रिहेबिलिटेशन प्रोसेस क्या है उसके बारे में जानना आपको अति आवश्यक है। तो दोस्तों, आज के टॉपिक पे चलते हैं, हाइड्रोथेरेपी यानी जल चिकित्सा क्या है। दोस्तों, विस्तृत जानकारी के लिए आप वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, बीच में स्किप मत कीजिएगा। एंड पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास जाता रहेगा। तो दोस्तों, चलिए जानते हैं हाइड्रोथेरेपी क्या है। हाइड्रोथेरेपी यानी जल चिकित्सा। दोस्तों, क्वेश्चन ऐसा भी पूछा जाता है कि जल के द्वारा किए गए चिकित्सा को क्या बोला जाता है, तो हाइड्रोथेरेपी। हाइड्रोथेरेपी में जल विधि से चिकित्सा किया जाता है। इसमें गर्म और ठंडा जल का प्रयोग किया जाता है, जिसमें विशेष रूप से जल के तापमान पर विशेष ध्यान दिया जाता है। दोस्तों, इसमें दो प्रकार से चिकित्सा किया जाता है, एक गर्म पानी से एंड एक बर्फ व ठंडे पानी की चिकित्सा किया जाता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं गर्म पानी से होने वाली चिकित्सा के बारे में। गर्म पानी की चिकित्सा में भंवर स्नान, whirlpool bath या दूसरा विलय स्नान, Immersion batj एंड तीसरा गर्म और ठंडा स्नान यानी contrast bath and Zakoozia bath and चौथा है हाइड्रोकोलेट्रल पैक आदि आते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे भंवर स्नान यानी whirlpool bath के बारे में। दोस्तों, भंवर स्नान यानी whirlpool bath जो होता है, एक यह जल विलय तकनीक से इसकी चिकित्सा किया जाता है, यानी कि वाटर इमर्शन मेथड से, यानी कि इसमें जल में जिसको चोट लगा है उसको डुबो दिया जाता है और इसमें टब में गर्म पानी रखा जाता है और मशीनी तकनीकी के द्वारा भंवर के रूप में घूमता है, जिसमें शरीर के भाग को डुबोया जाता है, यानी कि जो चोटग्रस्त भाग होता है उसको डुबोया जाता है। दोस्तों, इसमें होता क्या है कि इसमें गुरुत्वाकर्षण बल यानी ग्रेविटेशनल फोर्स उदासीन होकर शरीर के भाग यानी चोटग्रस्त भाग को अपनी तरफ खींचता है चोटग्रस्त भाग को, जिसमें क्या होता है, गुरुत्वाकर्षण बल ग्रेविटेशनल फोर्स के द्वारा उदासीन होकर शरीर के चोटग्रस्त भाग को बायोन्सी तकनीक के कारण पानी में तैरने में सहायता करता है। जैसे कि दोस्तों कैसे तैरता है पानी में, जैसे कि गुरुत्वाकर्षण फोर्स जो होता है अपनी तरफ खींचता है और बायोन्सी तकनीकी जो होता है वो ऊपर की तरफ भेजता है। इस प्रकार वह एक ऊपर की तरफ खींचता है, एक नीचे की तरफ भेजता, एक नीचे की तरफ खींचता है, एक बायोन्सी तकनीक ऊपर की तरफ भेजता है। इस प्रकार से वह तैरता रहता है उसमें। और एक भंवर के रूप में जैसे कि चक्रवात होता है, एक घूमता है, उसी तरह घूमता रहता है, जिससे जो चोटग्रस्त भाग है उसको को मसाज हो जाता है। तो इसका प्रयोग दोस्तों मसल्स पुल, कांट योजन, स्प्रेन, टेनोसाइनोवाइटिस, टेंडिनिटिस आदि चोटों में होता है। इसमें पानी का तापमान 12 से 15 डिग्री सेंटीग्रेड तक अच्छा माना जाता है। इसके अलावा दोस्तों इस उपचार को वाटर जेट मसाज के साथ भी पानी के उच्च दाब पर रखने पर उपयोग किया जाता है। ये तो था भंवर स्नान, whirlpool bath. नेक्स्ट है गर्म पानी के स्नान में विलय स्नान यानी इम्प्रेशन बाथ। इसमें क्या किया जाता है दोस्तों कि गर्म पानी होता है एक टब में और चोट की प्रकृति के अनुसार जैसा भी चोट सहन कर सके उस प्रकार का पानी, गर्म पानी होता है। एंड चोटिन जहाँ पे चोट लगा है उस अंग में तत्परता लाने के लिए इसको डुबोया जाता है और फिर हल्का हल्का चोटिल अंग को हिलाया जाता है। ये था इम्प्रेशन बाथ। नेक्स्ट है गर्म व ठंडा स्नान। गर्म व ठंडा स्नान, इसको contrast bath कहते हैं दोस्तों। यह contrast bath very इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यानपूर्वक सुन लीजिएगा। बार बार इससे क्वेश्चन पूछा जाता है contrast bath से। दोस्तों contrast bath में गर्म और ठंडा पानी का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। इसमें कैसा पानी का प्रयोग किया जाता है, ठंडा व गर्म पानी का अलग अलग बर्तन में। एक टब में ठंडा पानी रहेगा, एक टब में गर्म पानी रहेगा और बारी बारी से पहले ठंडा पानी और फिर गर्म पानी का प्रयोग करेंगे। दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन ये पूछता है कि contrast bath में सबसे पहले किस पानी का प्रयोग किया जाता है, तो ठंडे पानी का प्रयोग किया जाता है, ये ध्यान रखिएगा। इसके, इसमें चिकित्सा समय 15 से 30 मिनट तक होता है, यानी 15 से 30 मिनट तक पहले ठंडा पानी फिर गर्म पानी, पहले ठंडा पानी फिर गर्म पानी, इसी तरह करते रहेंगे। चोट के प्रकृति के अनुसार इसमें अलग-अलग विधि से प्रयोग किया जाता है, जैसे कि दीर्घ चोट है यानी कि क्रोनिक इंजरी है, यानी पुरानी चोट है तो 30 सेकेंड ठंडे पानी में डुबोएंगे चोटिल अंग को, फिर दो मिनट गर्म पानी में डुबोएंगे। एक क्रम पंद्रह से तीस मिनट तक चलता रहेगा। एंड तीव्र चोट है यानी एक्यूट इंजरी यानी तुरंत लगी चोट है, तुरंत की नई चोट है तो दो मिनट ठंडे पानी में डालेंगे और फिर 10, 20, 30 सेकेंड तक गर्म पानी में रखेंगे। यानी कि दो मिनट ठंडे पानी में डालेंगे या 10 या 20 या 30 सेकंड तक गर्म पानी में डालेंगे। इसी तरह 15 से 30 मिनट तक करते रहेंगे। फिर यानी ओवर यूज इंजरी है यानी बार बार लगने वाला चोट है तो उसमें एक मिनट ठंडे पानी में और एक मिनट गर्म पानी में क्रमशः 15 से 30 मिनट तक डुबोते रहेंगे। तो इस प्रकार से आपका गर्म और ठंडा स्नान यानी contrast bath में होता है। तो क्वेश्चन पूछा जाता है कि contrast bath, गर्म और ठंडे पानी की चिकित्सा को क्या कहा जाता है, तो contrast bath. तो contrast bath में किस जल का पहले प्रयोग किया जाता है, तो ठंडे जल का प्रयोग किया जाता है सबसे पहले। दोस्तों ठंडे जल, ठंडा जल जो होता है रक्त वाहिनियों में वैसोकॉन्स्ट्रिक्शन का कार्य करता है एंड गर्म जल जो होता है वो रक्त वाहिनियों में वैसोडाइलेशन का कार्य करता है। इसमें पानी का तापमान कैसा होता है दोस्तों, चोट की प्रकृति के अनुसार यदि अधिक गर्म पानी है तो सैंतीस डिग्री से अधिक, या सबसे बढ़िया तापमान जो है 40 से 45 डिग्री सेंटीग्रेड होता है अधिक गर्म पानी का। और गर्म पानी है, जैसा कि गर्म पानी होता है वो चौंतीस से सैंतीस डिग्री तक, और गुनगुना पानी का ताप 26 से 33 डिग्री तक होता है एंड ठंडा पानी 12 से 18 डिग्री सेंटीग्रेड तक, एंड अधिक ठंडा पानी है तो 12 डिग्री से कम होगा और 0 डिग्री पर तो बर्फ जम जाता है। ठीक है, नेक्स्ट दो, दोस्तों Zakoozia bath, यानी कि इसमें क्या होता है कि चोटिल अंग को जल से भरे टब में डुबोकर उस टब में लगे हुए जेट मसाजर के द्वारा पानी के अंदर जेट मसाजर लगा हुआ होता है, तो जेट मसाजर पानी के अंदर सुई के नोक जैसे पानी की धार को तेजी से अंग पर प्रहार करता है, यानी कि एक प्रकार का मसाज जल के अंदर इसमें किया जाता है। इसमें क्या होता है कि एक टब होता है जल से भरा हुआ, उसमें अंग को डुबो दिया जाता है, चोट लगी अंग को। उसके बाद उसमें एक जेट मसाजर होता है, पानी के अंदर जेट मसाजर रखा हुआ होता है, लगा हुआ होता है, और जिसके, जिससे जो होता है जेट मसाजर जो होता है पानी के अंदर सुई के नोक जैसे उसमें सुई के नोक जैसे लगे होते हैं, तो वो सुई के नोक जैसे पानी की धार को जहाँ पे चोट लगा है वहां पे तेजी से प्रहार करता है। तो इस प्रकार उसमें एक पानी के अंदर मसाज होता है उस चोट पर, तो इसे हम Zakoozia bath कहते हैं।
नेक्स्ट है हाइड्रोकोलेट्रल पैक। हाइड्रोकोलेट्रल पैक में भी दोस्तों ठंडी एवं गर्म चिकित्सा किया जाता है। ठंडी चिकित्सा के लिए एक बैग नुमा पैक में ठंडा पानी रखा जाता है। जो बैग होता है, बैग वो मुलायम सिंथेटिक का बना होता है, जिसे शरीर के किसी भी अंग को कोई नुकसान नहीं पहुंचाता है। और गर्म चिकित्सा के लिए गर्म पानी या साइटोक्रोम का उपयोग किया जाता है, जिसे तापीय संवेदना और ताप नियमन नियंत्रण में कमी के कारण प्रयोग में लाया जाता है। इसका प्रभाव ये किस चोट के लिए प्रभावी होता है? मसल्स कंट्रक्शन, मसल्स स्ट्रेन और मसल्स स्प्रेन यानी चोट और मोच, इन सब के लिए लाभ में दर्द में कमी करता है, पेशी ऐंठन में कमी करता है, रक्त संचरण को बढ़ा देता है। इसमें इस तकनीकी में तापमान जो है पैंसठ डिग्री सेंटीग्रेड तक होना चाहिए। इलाज का समय 20 से 30 मिनट तक। चोट वाले भाग व पैक के मध्य, जो हमारा पैक है ठंडी चिकित्सा के लिए अलग पैक, ठंडे पानी में और गर्म चिकित्सा के लिए साइटोक्रोम गर्म पानी या साइटोक्रोम का प्रयोग किया जाता है। तो उसको क्या किया जाता है, जहाँ पे चोट लगा है वहाँ पे सूखा कपड़ा या तौलिया रखा जाता है, यानी चोट व चोट वाले भाग व पैक के मध्य सूखा कपड़ा और तौलिया रखा जाता है। यानी पहले चोट लगा है वहाँ पे तो सूखा को कपड़ा या तौलिया रख लेंगे, उसके ऊपर उस पैक को, बैग नुमा पैक को रख देंगे, जिससे उसका मसाज होता रहेगा या उसके अंदर चोट लगे भाग को वो दर्द में कमी और रक्त संचरण को बढ़ा देता है, जिससे वो धीरे धीरे ठीक होता है। ये तो था दोस्तों गर्म जल की चिकित्सा, जिसके अंतर्गत हमने भंवर स्नान यानी whirlpool bath, विलय स्नान यानी Immersion batj, गर्म और ठंडा स्नान यानी contrast bath, Zakoozia bath and हाइड्रोकोलेट्रल पैक के बारे में जाना। अब बात करते हैं बर्फ और ठंडे पानी की चिकित्सा। दोस्तों ठंडी चिकित्सा, सबसे पहले बात करते हैं ठंडी चिकित्सा यानी कि कार्यो Cryotherapy. Cryotherapy, ठंडी चिकित्सा को क्या कहते हैं? Cryotherapy. इसमें ठंडे पानी व बर्फ का प्रयोग किया जाता है। यह एथलेटिक प्रकार की चोटों के लिए सबसे प्रभावी विधि होती है। दोस्तों यहाँ पे आपको ध्यान में रखना है कि एथलेटिक प्रकार की चोटों के लिए सबसे प्रभावी विधि कौन सी है, तो ठंडी चिकित्सा यानी Cryotherapy है। ठंडे पानी व बर्फ का प्रयोग इसमें किया जाता है। तो क्वेश्चन ये पूछेगा कि एथलेटिक प्रकार की चोटों के लिए सबसे प्रभावी विधि कौन सी है, तो Cryotherapy.
दोस्तों, इसका कौन से चोटों यानी एथलेटिक प्रकार के चोटें में स्प्रेन, स्ट्रेन, मसल्स ऐठन यानी muscles cramp, acute injury, chronic injury यानी एक्यूट इंजरी यानी कि तुरंत लगी चोटें, क्रोनिक यानी पुरानी चोटें, इन सब का प्रयोग के लिए ठंडी थेरेपी का प्रयोग किया जाता है। इसमें बर्फ का प्रयोग रगड़ कर या रख कर या उस पर बांध कर किया जाता है। इस ठंडी चिकित्सा यानी Cryotherapy के अंतर्गत विभिन्न प्रकार से चिकित्सा किया जाता है। सबसे पहले आपको चोट लगा तो आप इसके कई प्रकार हैं Cryotherapy के, जैसे कि पहला है बर्फ मालिश। जहाँ पे चोट लग गया है तो उस पर हम सबसे पहले बर्फ मालिश यानी आइस मसाज करते हैं, यानी कि इसमें बर्फ के पॉलीथीन बैग में डालकर चोटग्रस्त भाग पर हल्का हल्का रगड़ा जाता है। रगड़ने की दिशा सीधा या घुमावदार किया जा सकता है। यह क्रिया पाँच से दस मिनट तक लगातार की जाती है। इस प्रक्रिया को कई बार दोहराया जाता है चोट की प्रकृति के आधार पर। दूसरा है Cryotherapy ठंडी चिकित्सा में ठंडे पानी में डुबोना, यानी जो चोट लगा है उस अंग को ठंडे पानी में डुबोना यानी कोल्ड इमर्शन। कोल्ड इमर्शन के अंतर्गत एक टब होता है, टब में ठंडा पानी यानी कि 50 परसेंट उसमें बर्फ होता है और 50 परसेंट ठंडा पानी होता है। 50 परसेंट बर्फ और 50 परसेंट पानी दोनों की मात्रा होती है। तो ठंडे पानी टब में रखा जाता है और उसका तापमान जीरो से 10 डिग्री सेंटीग्रेड तक होता है और उसमें चोटग्रस्त भाग को 10 मिनट तक पानी में डुबोया जाता है और 10 मिनट की अवधि को टुकड़ों में बांटकर प्रयोग कर सकते हैं। इस प्रकार 10 मिनट तक इसमें पानी में डुबोया जाता है। नेक्स्ट है, तीसरा है Cryotherapy में बर्फ की थैलियाँ। इसमें भी बर्फ की थैलियाँ यानी आइस पैक्स पैक का प्रयोग किया जाता है, यानी कि प्लास्टिक बैग या थैली में बर्फ के छोटे छोटे टुकड़े या बर्फ को पिघलाकर इसमें रखा जाता है। इसका प्रयोग चोटग्रस्त भाग पर लगभग 20 मिनट तक किया जाता है। इसको दिन में कई बार दोहराया जा सकता है। एंड नेक्स्ट है Cryotherapy के अंतर्गत वाष्पयुक्त spray.
यानी Vaporised cold spray. दोस्तों, आजकल ज़्यादातर चोट लगने के तुरंत बाद मांसपेशियों को या चोट को आराम देने के लिए ठंडे spray का प्रयोग किया जाता है, जो कि वाष्पित होकर ऊर्जा प्रदान करते हैं। इन spray में कौन से गैस का प्रयोग किया जाता है? मीथेन व इथाइल क्लोराइड गैस का प्रयोग किया जाता है। तो एक क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि वाष्पयुक्त spray में कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? तो मीथेन व इथाइल क्लोराइड का, विशेष रूप में ध्यान में रखिएगा। एंड दोस्तों नेक्स्ट है ठंडा और चिकित्सकीय व्यायाम यानी क्रायोकाइनेटिक्स। इसमें चोटिल भाग पर बर्फ का प्रयोग किया जाता है। उसके बाद फिर सामान्य या हल्के गति के व्यायाम किए जाते हैं। दर्द महसूस होते ही व्यायाम को रोक दिया जाता है। इस प्रकार तीन से चार बार दोहराया जाता है और इसमें कारकीय और चिकित्सकीय दोनों प्रकार की क्षतिपूर्ति प्राप्त होते हैं। एंड दोस्तों इसमें तीव्र यानी शीघ्र क्षतिपूर्ति प्राप्त होता है और इसमें घाव जो है जल्दी से भरता है। इस विधि में पहले ठंडे बर्फ का प्रयोग करेंगे, उसके बाद व्यायाम करेंगे हल्के फुल्के, इस प्रकार से जल्दी घाव भरता है। नेक्स्ट है cold towel. Cold towel
Cold towel में गीले कपड़े के टॉवल को फ्रीजर में जमा दिया जाता है। फिर जम जाने पर चोट लगे अंग पर उस टॉवल को लपेट दिया जाता है। तो दोस्तों ये था आपका हाइड्रोथेरेपी, इसके अंतर्गत बहुत सारे थेरेपीज के बारे में मैंने बताया एंड और सारे थेरेपीज होते हैं, बट इसमें जो आपके एग्जाम्स के लिए इम्पोर्टेंट है वही मैंने यहाँ पे रखा है। तो दोस्तों I hope कि आपको हाइड्रोथेरेपी के बारे में जानकारी हो गया होगा और इससे बाहर क्वेश्चंस आपके नहीं आ सकते। नेक्स्ट वीडियो में वैक्स थेरेपी यानी पैराफिन थेरेपी जिसे मोम थेरेपी, मोम चिकित्सा भी कहते हैं, तो उसके बारे में वीडियो होगा। दोस्तों वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक भी शेयर कीजिए जिससे आपके माध्यम से उन तक भी ये वीडियो पहुंच सके। दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास मिलता रहे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।